सभी को नमस्कार दोस्तों, आज हम सीसेट पेपर के पैसेज यहाँ पे सोल्व करने वाले हैं। आप लोगों की ये डिमांड थी कि मैं आपको 2020 के पेपर के भी पैसेज सोल्व करके बताऊं। पहले भी मैंने अच्छे खासी वीडियो सीसेट के पेपर को लेकर बना दिए हैं, आप प्लेलिस्ट में जाकर देखना, मैंने पैसेज सोल्व करवा रखे हैं। आज टेलीग्राम पे इनकी प्लेलिस्ट भी शेयर की है या यूट्यूब भी आप प्लेलिस्ट में जाकर देख सकते हो। इसके अलावा यार आप लाइक शेयर बहुत कम करते हो, आप लाइक नहीं करते हो वीडियो को। लाइक करने में आपका क्या जाता है, जब मैं इतना एफर्ट आप लोगों के लिए फ्री में लगा रहा हूँ तो आपकी भी जिम्मेदारी बनती है कि वीडियो को लाइक शेयर जरूर करते रहो। कमेंट करके बताओ कि ये लेसन आपके लिए फ़ायदेमंद है कि नहीं, ताकि उस हिसाब से मैं लेसन आपके लिए बनाऊँ। ठीक है, तो सबसे पहले पैसेज लेते हैं हम। यहाँ पे पैसेज नंबर वन जो दे रखा है, ठीक है, आप वीडियो को पॉज करो और पैसेज पढ़ो, और पढ़ने के बाद में ये क्वेश्चन पे जो क्वेश्चन दे रखा है यहाँ पे, ये इसको आप ट्राई करो कि आपका आंसर क्या होता है और मेरा आंसर क्या होता है। ठीक है, इसी तरह इंग्लिश मीडियम के विद्यार्थी भी यहाँ पे पैसेज को पढ़ेंगे और अपना क्वेश्चन अटेम्प्ट लेंगे। ठीक है, ताकि आपका पैसेज कभी गलत ना हो। और ये पेपर आपके पास होना चाहिए ताकि आप मेरे साथ भी ये जो हम कर रहे हैं, कोशिश कर रहे हैं, आप भी ज़रूर करो। ठीक है, सबसे पहले क्या करेंगे, पैसेज को आराम से पढ़ना है। और याद रखना, सीसेट के पेपर में बिल्कुल भी घबराना नहीं है। अधिकांश विद्यार्थी जो सीसेट के पेपर में फेल हुए हैं या नंबर जिनके कम आए हैं, एक ही समस्या है कि वो घबरा जाते हैं एग्जाम में। क्योंकि मैं खुद एक विद्यार्थी हूँ आपकी तरह, मुझे भी पता है सीसेट पेपर में क्या सिचुएशन होती है। ठीक है, तो पढ़ना शुरू करते हैं कि भारत में पिछले दशक अथवा उसके आसपास श्रमिक कृषि से हट रहे हैं। तो एक बात तो आपको लग रहा है कि यार कृषि सेक्टर में रोजगार के एक संकट देखने को मिल रहा है या पूरे रोजगार के संकट देखने को मिल रहा है, परंतु वे केवल निर्माण तथा गैर पंजीकृत विनिर्माण में, जो कि स्पष्ट है बेहतर रोजगार अवसर नहीं है, वहाँ जा रहे हैं। तो कृषि से कहाँ पे जा रहे हैं, इस सेक्टर में जा रहे हैं। ठीक है, विनिर्माण सेक्टर में जा रहे हैं, लेकिन वहाँ पे भी अवसर कितने बनेंगे। ठीक है, क्योंकि आप ये जानते हो हमारे देश में समस्या है कि स्किल की एक समस्या आती है, वो भी इसमें आप थोड़ा थोड़ा ऐसा सोचोगे ना तो माइंड में प्रक्रिया आपकी चलेगी। ठीक है, सेवा, जैसे सेवा सेक्टर है जहाँ श्रम की प्रवृत्ति अधिक उत्पादनकारी होती है, अतिरिक्त रोजगार उत्पन्न नहीं कर कर रही है। अब ये बात सही कि सेवा सेक्टर में भी क्या होता है, रोजगार तो अच्छे खासे हैं, लेकिन अब यहाँ पे भी वही सारी समस्या आती है कि स्किल की समस्या है या अन्य जो भी तकनीकी जो चीज़ें आती हैं। ठीक है, ये भी रोजगार उत्पन्न नहीं कर रही हैं जिनकी देश को आवश्यकता है। भारत को अगले दशक में लगभग चौबीस मिलियन नौकरियों की आवश्यकता होगी। नया सेक्टर, अब देखो नया सेक्टर कौन सा है, ई व्यापार, रोजगार, ये सब सेवा, एक तरह से हम कह सकते हैं ये भी सेवा सेक्टर है। रोजगार के अंतर को अधिक से अधिक आधा ही भर पाएगा। ठीक है, आगे है कि केवल वे छह सेक्टर जो घरेलू मांग को बढ़ावा देते हैं। जैसे एक बात यहाँ पे देखना, ये अब ये बात करें कौन से सेक्टर जो रोजगार क्रिएट कर सकते हैं, वो है हेल्थ या स्वास्थ्य सेक्टर, शिक्षा, ठीक है, शेष आदि भाग को सुगमतापूर्वक भर सकते हैं कि ये सेक्टर ऐसे हैं जिनमें रोजगार अच्छे से क्रिएट हो सकते हैं। चलो अब क्वेश्चन पे आते हैं। आराम से आपने पैसेज को सही से समझ लेना, जल्दबाजी मत करना। हिंदी में कई बार अनुवाद की समस्या आएगी तो आप थोड़ा इंग्लिश का जो पैसेज है उसका सहारा ले सकते हो। मैं भी ऐसा करता हूँ कि जहाँ पे इंग्लिश हिंदी में दिक्कत आती है तो इंग्लिश का ले सकते हैं, और इंग्लिश मीडियम वालों को दिक्कत आती है तो हिंदी का सहारा ले लिया करो। ठीक है, अब आगे है कि परिच्छेद में निम्नलिखित में से कौन सा सर्वाधिक महत्वपूर्ण निहितार्थ है? तो ये पूछा कि इस पैसेज का अर्थ क्या है। दो टाइप के क्वेश्चन आते हैं, एक तो क्वेश्चन ज़्यादा आते हैं पूर्व धारणा वाले, ठीक है, एक क्वेश्चन आते हैं सामान्य जो स्टेटमेंट वाले होते हैं। ये क्वेश्चन आसान होते हैं, ये थोड़े टफ होते हैं, इनमें गलत होने की संभावना ज़्यादा होती है। तो यहाँ पे एक बात ध्यान रखना, क्वेश्चन अटेम्प्ट लेने का तरीका सबसे बढ़िया एलिमिनेशन टेक्निक। कभी भी और कॉन्फिडेंस मत दिखाना अपने आप पे, आत्मविश्वास ठीक है, और कॉन्फिडेंस दिखाओगे पैसेज में आंसर गलत हो जाएगा। एलिमिनेशन टेक्निक बनाओ कि ग्रामीण से शहरी क्षेत्र में श्रमिकों का प्रवासन कहीं बात नहीं की गई, बिल्कुल काट दो, ठीक है। निर्माण तथा गैर पंजीकृत विनिर्माण में कार्य करने की स्थिति में सुधार लाना चाहिए, सुधार लाना चाहिए, कैसे लाना चाहिए? उस, उसने पहले ही मना कर दिया है कि इस सेक्टर की एक सीमा है, उसमें तो ऑलरेडी रोजगार बहुत ज़्यादा हो गए। एलिमिनेशन टेक्निक कि सेवा सेक्टर बेरोजगारी की समस्या को कम कर, कर, करता है, कम कर रहा है, कहाँ कम कर रहा है, इसमें भी वही समस्या अभी देखने को मिल रही थी, ठीक है। अब अपने आंसर आ गया, इसको पढ़ लेते हैं कि बड़े पैमाने पर रोजगार उपलब्ध कराने के लिए सामाजिक क्षेत्र में खर्च का बढ़ाना आवश्यक है। ये देखो सामाजिक सेक्टर कौन से हैं, स्वास्थ्य, शिक्षा आदि, ये सेक्टर अच्छे हैं, इन पे यदि निवेश होगा तो हो सकता है रोजगार बढ़ जाए। तो अपना आंसर क्या निकल के आया यहाँ पे, डी आंसर निकल के आया है। और UPSC की जो ऑफिशियल आंसर की है उसमें आंसर इसका डी है, ठीक है। और कभी भी क्वेश्चन अटेम्प्ट लेते हो तो कोशिश करना सीसेट के पेपर में UPSC की ऑफिशियल आंसर की आप गूगल करना आपको मिल जाएगी आराम से, उन्हीं से अपने आंसर को मैच करना है, ठीक है। तो ये टेक्निक है, कितनी आसान टेक्निक है। और ऐसी बात नहीं कि पैसेज के जैसे तीस क्वेश्चन है तो मेरे भी सब के सब सही होते हैं, मैं भी आपकी तरह विद्यार्थी हूँ, जैसे उसमें तीस क्वेश्चन अटेम्प्ट लेते हैं तो मेरे भी हो सकता है छः सात गलत हो जाए, ये एक नॉर्मल बात है, कोई दिक्कत नहीं है। इसीलिए सीसेट के पेपर में क्या होता है कि जिनकी मैथ रीजनिंग अच्छी है ना, तो कोशिश पहले इसमें करनी चाहिए। और मैथ आपकी आपको ठीक ठाक कर लेनी चाहिए, क्योंकि मैथ के कैसे क्वेश्चन आते हैं आपको पता है, ईजी वाले क्वेश्चन आते हैं। इसके अलावा दोस्तों जैसे मैंने आपको ज्योग्राफी की और हिस्ट्री के नोट्स बना के दिए थे टेलीग्राम पे, तो आप लोगों के कई लोगों के ये क्वेश्चन था कि सर NCERT कवर करने के बाद में एमसीक्यू कहाँ से निकालें। तो आज मुझे एक Disha publication की NCERT प्लस यहाँ पे अच्छी एमसीक्यू देखने को मिले, ठीक है। ये पांच किताबों का एक कॉम्बो पैक आता है जिसमें आपको history, economy, polity, general science और ज्योग्राफी के एमसीक्यू देखने को मिलेंगे। इस किताब को विशेषकर UPSC, CSE और स्टेट पीएससी Prelims और Mains के हिसाब से बनाया गया है। इसमें ऑब्जेक्टिव और सब्जेक्टिव दोनों क्वेश्चन शामिल किए गए हैं। जैसे यदि हम अंदर देखें कंटेंट को, तो सबसे पहले जैसे आपको NCERT की जो सिक्स से लेकर ट्वेल्थ तक NCERT किताबें होती है उनका आपको सार मिल जाएगा एक तरह से। उन किताबों में से जो भी इंपॉर्टेंट चीज़ है, जो भी इंपॉर्टेंट एमसीक्यू और सूचना है वो इसमें शामिल की गई है, ठीक है। जैसे आप यहाँ पे एमसीक्यू देखोगे, ठीक है। और इसके अलावा फिर इनका जो एक्सप्लेनेशन है, हिंट्स और एक्सप्लेनेशन बहुत अच्छा है। जैसे आप डायग्राम और मैप भी देख सकते हो, क्वेश्चन की डिमांड के हिसाब से आपको देखने को मिलेंगे। इसमें UPSC के जो प्रीवियस ईयर के पेपर है प्री और Mains, वो भी शामिल किए गए हैं, ठीक है। और क्वेश्चन का जो पैटर्न है वो UPSC के अकॉर्डिंग है। UPSC Pre और Mains में जैसे क्वेश्चन आते हैं वैसे इनको बनाया गया है। जैसे Mains का भी कंटेंट आपको देखने को मिलेगा कि उस चैप्टर से Mains में यदि कोई क्वेश्चन पहले बना है या दोबारा आ सकता है तो आपको प्रैक्टिस के लिए इसमें देखने को मिल जाएगा। फिर Mains के जो क्वेश्चन है उनके हिंट्स और एक्सप्लेनेशन भी आप, आपको यहाँ देखने को मिल जाएंगे ताकि आपको क्वेश्चन लिखने में आसानी हो जाए, ठीक है। ऐसे ही हम जैसे साइंस और टेक का देखें यहाँ पे, ये ऐसी किताबें जो NCERT किताबें पढ़ने के बाद में आप इनको यूज में ले सकते हो एक अच्छे प्रैक्टिस सेट के रूप में, ठीक है। साइंस टेक में भी यही है कि सिक्स से लेकर ट्वेल्थ की जो NCERT है उनके चैप्टर वाइज आपको MCQ देखने को मिलेंगे, ठीक है। अच्छे से इनमें हिंट्स और एक्सप्लेनेशन भी दिए गए हैं। इसी तरह मेंस के भी इसमें चीज़ें शामिल की गई है। तो ये किताबें हैं, यदि आप इनको चेकआउट करना चाहते हो तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में इनका लिंक दिया हुआ है। अभी चलते हैं हम सेकंड क्वेश्चन पर। इसमें भी आपको क्या करना है, पैसेज को पढ़ना है, ठीक है। आराम से पैसेज को पढ़ो और जो भी ये क्वेश्चन है थोड़ा सा पूर्व धारणा वाला क्वेश्चन है, थोड़ा सा आपको यहाँ पे सावधान हो जाना है कि ये क्वेश्चन गलत होने की संभावना ज़्यादा रहती है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं और इसमें आप ये इंग्लिश मीडियम वाले विद्यार्थी है वो भी इनको देख लेना, आप अपना पैसेज पढ़ना और क्वेश्चन को अटेम्प्ट लेने की कोशिश करना आराम से, ठीक है। याद रखना दो जो एजम्पशन वाले क्वेश्चन है इस पर गोला कर लेना कि इसमें सावधान हो जाना एकदम, ठीक है। ये क्वेश्चन आप अटेम्प्ट लेना आपको। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन को अटेम्प्ट लेते हैं। सबसे पहले क्या करना है, पैसेज को समझना है, पढ़ना है, ये सबसे इंपॉर्टेंट आपके लिए हो जाता है, ठीक है। चलो पढ़ते हैं पैसेज को कि भारत में निजता के अधिकार पर वर्तमान फोकस डिजिटल युग की कुछ नवीन वास्तविकताओं पर आधारित है। थोड़ा सा मन में ये विचार आ रहा है कि जो भी आ, मतलब निजता का अधिकार है, वर्तमान युग जैसे तकनीकी का युग है या डिजिटल का युग है, तो उसमें कोई ना कोई मतलब ज़्यादा समस्याएं बढ़ी है, ज़्यादा मतलब इसका क्षेत्र व्यापक हुआ है। तो कोई भी अधिकार हो, वास्तविक अधिकार तभी होता है जब सभी स्थितियों में प्रभावी हो और सभी के लिए हो। देखो जैसे हमारे मौलिक अधिकार है, हम सबको मिले हुए हैं, तो वो यार सभी तभी सही माने जाएंगे जो चाहे किसी भी कंडीशन में हो, ये अधिकार इनका वॉयलेशन ना हो, सभी लोगों को मतलब हमेशा जो मूल राइट है या मूल अधिकार जो है वो हमेशा मिलते रहे। उदाहरण के लिए किसी व्यक्ति का अपने शोषण के विरुद्ध सुरक्षा की वास्तविक उपलब्धता के बिना स्वतंत्र अभिव्यक्ति का अधिकार अर्थहीन है। तो कह रहे हैं कि जैसे शोषण के विरुद्ध अधिकार है, आप जानते हो ये सब आर्टिकल वगैरह आपने पढ़े होंगे। थोड़ा सा यहाँ पे क्या है, अपनी एक व्यापक सोच तो होनी चाहिए, नो डाउट। जैसे चीज़ें आप समझते हो, आपका आप मानसिक रूप से आप इन चीज़ों का मनन करते हो, उसी हिसाब से इनका आंसर सही से निकल के आता है, ठीक है। थोड़ी सी लैंग्वेज तो टफ है हिंदी की, ठीक है, जो कि यह सुनिश्चित करे कि उसके इस अधिकार को गैर सरकारी शक्ति के प्रयोग से निष्फल नहीं किया जा सके। सीधी सी बात क्या है कि यार एक राज्य के द्वारा या एक लोकतंत्र में लोगों को अधिकार मिलते हैं तो उन अधिकार अधिकारों को कोई छीने नहीं। मतलब जैसे नॉन स्टेट एक्टर बहुत सारे होते हैं। आप ये थोड़ा सा एग्जांपल हम देखें, आजकल बहुत सारी डिजिटल या तकनीकी चीज़ों पर हम देखते हैं कि जो भी हमारे मूल अधिकार है उनका हनन हो जाता है। गैर सरकारी संगठन, गैर सरकारी संगठन क्या, सॉरी, जो गैर सरकारी शक्तियाँ हैं, चाहे नेगेटिव जो ताकतें हैं वो ऐसा कार्य करती है। इसलिए राज्य की एक भूमिका बढ़ जाती है कि इसमें आधिकारिक स्वतंत्र अभिव्यक्ति में रुकावट पैदा करने से बचना मात्र ही नहीं, मतलब राज्य की जिम्मेदारी यही नहीं है कि केवल वो अपने अधिकारों को सुनिश्चित करें या थोड़े से उनको आगे बढ़ाएं, बल्कि राज्य की जिम्मेदारी ये भी बनती है कि किसी भी कंडीशन पर इनमें रुकावट नहीं आए। अपितु यह भी सक्रिय रूप से सुनिश्चित करना है कि गैर सरकारी पक्ष इसको अवरुद्ध करने में सक्षम ना हो। देखो सीधी सी बात है, जैसे आप आप कहीं भी मतलब कार्य करते हो, जैसे आप फेसबुक पे हो या सोशल मीडिया यूट्यूब पे हो, कहीं भी हो, जैसे आपके साथ मतलब कई बार ऐसा घटना घट जाती है, तो राज्य की जिम्मेदारी बनती है इन चीज़ों को पहले से लेके चलें, इनके थोड़ा मतलब अधिकारों को लेकर थोड़ा और ज़्यादा सुरक्षा सुनिश्चित कर सकें।
याद रखना टेक्निक कौन सी अपनानी है, एलिमिनेशन टेक्निक। और इसमें पूर्व धारणा हुआ है, पूर्व धारणा क्वेश्चन है, ठीक है। तो पूर्व धारणा वाले क्वेश्चन में एक चीज़ आपको थोड़ा टिप्स देता हूँ, ये टिप्स आपके बहुत काम आएगी। पूर्व धारणा वाले क्वेश्चन में एक बात ध्यान रखना कि इसमें जो लेखक है, जिस लेखक ने ये लेख लिखा है, उसकी मतलब एक तरह से उसकी क्या डिमांड है या उसका एम क्या है, उसका लक्ष्य क्या है, वो चाहता क्या है, ये बात ध्यान रखना। यदि आप ये समझ गए कि इसमें लेखक इसलिए ये लेख लिखा है कि इसकी क्या उद्देश्य है, तो आपका आंसर सही हो जाएगा। जैसे कह रहा है कि डिजिटल समाज में राज्य के पास ऐसी संस्थाएं होनी चाहिए जो इसकी समुचित भूमिका को सुनिश्चित कर सके। तो लेखक की एक भावना तो है कि मतलब मूल अधिकारों को सुनिश्चित करने के लिए डिजिटल युग में राज्य को कुछ न कुछ तो ऐसा करना चाहिए। तो इसमें क्या कह रहा है कि ऐसी संस्थाएं होनी चाहिए जो कि सुनिश्चित कर सके, मतलब अपनी भूमिका सुनिश्चित करे या मूल अधिकारों को बचा सके, जो जो भी है, ठीक है। तो एक तो संभावना है कि हाँ ये है, ठीक है। पूर्व धारणा वाले में ये नहीं करना है कि सौ परसेंट आपको पैसे से मैच करेगा, आपको ये ध्यान रखना है कि लेखक की भावना क्या है, लेखक क्यों क्या सोच रहा है, लेखक ये लेख क्यों लिख रहा है, ये बात ध्यान रखना है। आगे राज्य को सुनिश्चित करना चाहिए कि गैर सरकारी पक्षकार नागरिकों निष्ठा के अधिकार का हनन न करे। ये तो सीधा एकदम डायरेक्ट है, ये तो पैसेज में लिखी हुई बात है, तो इसको तो हम सही मानेंगे। और ये थोड़ी इनडायरेक्ट बात है, तो पूर्व धारणा में डायरेक्ट और इनडायरेक्ट दोनों चीज़ें कभी कभी आपके सामने आएगी और उनको थोड़ा आपको देखना है। अभी ऐसा चल रहा है, बाकी एलिमिनेशन टेक्निक अपनाएंगे कि सही है कि नहीं। आगे है कि डिजिटल अर्थव्यवस्था नागरिकों की निष्ठा का हनन न करने के विचार से सुसंगत नहीं है, ये हम नहीं कह सकते सुसंगत है या नहीं है, कहीं पैसेज में बात नहीं है, हम ऐसा अपने आप से अजब नहीं कर सकते हैं, अपने आप से आप ऐसे सोच नहीं सकते हो, ठीक है। इसको एलिमिनेट करते हैं, तो इसी तरीके से आपको दो स्टेटमेंट एलिमिनेट हो रहे हैं, ठीक है। अब ऑप्शन से भी जा सकते हैं कि दो तो हमारा दोनों में सही है, एक को एक बार रीचेक कर लेते हैं कि डिजिटल समाज में राज्य के पास ऐसी संस्थाएं होनी चाहिए जो इसकी समुचित भूमिका को सुनिश्चित करे। यहाँ पे एक जगह लिखे भी गई है कि राज्य की भूमिका है कि आधिकारिक स्वतंत्र अभिव्यक्ति में रुकावट पैदा करने से बचना मात्र नहीं अपितु मतलब सक्रिय रूप से कुछ ऐसा करना है उनको, तो ये बात इसमें आ रही है, ठीक है। तो आंसर इसका क्या निकल के आया, ये आंसर इसका निकल के आया है, यही आंसर UPSC की ऑफिशियल आंसर की में भी है। तो यहाँ से हमें सीखना है। और जैसे ये पैसेज मैं सोल्व कर रहा हूँ, मुझे पता है कि आप लोगों की काफ़ी समस्या आएगी, गलत भी होगा, लेकिन मेरी एक बात हमेशा मानना, डरना मत, अटेम्प्ट लो। जैसे ये पैसेज मैं सोल्व कर रहा हूँ आपके सामने अभी, है ना, तो मैं तो अपना पूरा होमवर्क करके आया हूँ, पूरा वर्क करके आया हूँ, मैंने अपने पैसेज अटेम्प्ट लिए हैं, फिर UPSC आंसर किसी मिलाए हैं, तो इसमें मैंने देखा मेरे आंसर भी गलत होते हैं। ऐसी बात नहीं सबके सब सही होते हैं, मैं स्वीकार करता हूँ इस बात को कि मैं परफेक्ट नहीं हूँ, लेकिन मैं वो चीज़ें सिखा सकता हूँ क्योंकि मैंने बार बार UPSC के एग्जाम दिए, सीसेट में मैं कभी फेल नहीं हुआ हूँ, इसलिए मैं ये बता सकता हूँ। और सीसेट में ऐसा भी नहीं कि मेरे बहुत ज़्यादा मार्क्स आते हैं, ठीक है। तो नॉर्मल चीज़ें ये सिखाना चाहता हूँ। इसके अलावा आगे कंटिन्यू रखेंगे, आने वाले वक्त में और सीसेट के पेपर, पेपर के पैसे सोल्व करेंगे और कुछ टेक्निक होगी तो आपको बताऊंगा। तो आपकी जिम्मेदारी क्या बनती है यार, इनको लाइक शेयर करो, कमेंट करके बताओ कि ये पैसेज आज जो हमारी स्टाइल थी कैसी लगी आपको, इसको हमें जारी रखना या नहीं रखना। आपका इसमें लाइक ज़्यादा आएंगे, कमेंट आपका अच्छा होगा तो मैं ऐसी फ्री इनिशिएटिव लगातार लाता रहूँगा, ठीक है। मिलते हैं एक और वीडियो में, सबको धन्यवाद।